दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि चंद्र ग्रहण 31 जनवरी 2018 को लगेगा और आज के इस वीडियो में हम उसका समय बताएंगे और आपका प्रभाव बताएंगे। हम आपको बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में चंद्र ग्रहण के बारे में बताएंगे जो कि 31 जनवरी 2018 को पड़ रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको बता दें कि पूर्णिमा की रात को चंद्रमा पूर्णतः गोलाकार दिखाई देता है, लेकिन कभी-कभी किसी वजह से चंद्रमा के पूर्ण हिस्से पर धनुष या हसिया के आकार की काली परछाई दिखने लगती है, जो कभी-कभी चांद को पूरी तरह से ढक लेती है। पहली स्थिति को चंद्र अंश ग्रहण या खंड ग्रहण कहते हैं, जबकि दूसरी कंडीशन को हम पूर्ण चंद्र ग्रहण या खग्रास, खग्रास कहते हैं। ऐसा विशेषकर पूर्णिमा पर ही होता है। वर्ष 2018 का पहला चंद्र ग्रहण भी पूर्णिमा के दिन ही दिखाई देगा। 31 जनवरी 2018 यानी माघ माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को वर्ष 2018 का पहला खग्रास चंद्र ग्रहण होगा। इस दिन पूरे 12 घंटों तक भगवान के दर्शन करना अशुभ माना जाएगा, इसलिए इस समय मंदिरों के पट बंद रहेंगे और किसी तरह की पूजा नहीं की जाएगी। हम आपको बता दें कि 31 जनवरी 2018 को पड़ने वाला खग्रास चंद्र ग्रहण विश्व के अन्य हिस्सों के साथ-साथ भारत में भी पूर्ण रूप से दिखाई देगा। चंद्र ग्रहण की अवधि कुल 3 घंटे 23 मिनट की होगी और पूर्णिमा तिथि होने के कारण भगवान शिव और भगवान विष्णु की उपासना के लिए सुबह आठ बज के अट्ठाईस मिनट तक का समय बिल्कुल सही माना जा रहा है। हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन से देशों में 2018 का पहला पूर्ण चंद्र ग्रहण दिखाई देगा। भारत के साथ-साथ यह एशिया, ऑस्ट्रेलिया, रूस, मंगोलिया, जापान आदि के क्षेत्रों में भी चंद्रोदय के समय प्रारंभ होगा तथा उत्तरी अमेरिका, कनाडा और सुदूर पनामा क्षेत्र के कुछ भागों में चंद्रमा चंद्रास्त के समय ग्रहण का मोक्ष दिखाई देगा। भारतीय मानक समय के अनुसार पूर्वोत्तर भारत के कुछ क्षेत्रों जैसे कि असम, बंगाल, झारखंड और बिहार में खंड चंद्र ग्रहण शाम को पाँच बज के अट्ठावन मिनट से रात्रि के आठ बज के इकतालीस मिनट तक रहेगा। खग्रास चंद्र ग्रहण की कुल अवधि 1 घंटा 16 मिनट की होगी, जबकि पूरे चंद्र ग्रहण की अवधि 2 घंटे 43 मिनट 10 सेकंड की होगी और इसका ग्रास मान 1.316 है। हम आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण 31 जनवरी 2018 की संपूर्ण जानकारी। हम आपको बताते हैं कि चंद्र ग्रहण का समय पाँच बजकर अट्ठावन मिनट से आठ बजकर इकतालीस मिनट दस सेकंड तक रहेगा।
चंद्र ग्रहण की अवधि दो घंटे तैंतालीस मिनट दस सेकंड रहेगी। सूतक काल प्रारंभ होगा प्रातः सात बज के सात मिनट इक्कीस सेकंड से। सूतक काल की समाप्ति होगी रात्रि आठ बजकर इकतालीस मिनट दस सेकंड पर। संवत 2074 शक उन्नीस सौ उनचालीस माघ शुक्ल पूर्णिमा बुधवार 31 जनवरी 2018 को खग्रास चंद्र ग्रहण। अब हम आपको बताते हैं कि ग्रहण के समय आपको क्या नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय मूर्ति छूना, भोजन तथा नदी में स्नान करना वर्जित माना जाता है। सूतक काल के समय किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत नहीं करनी चाहिए और भोजन करने और पकाने से दूर रहना अच्छा माना जाता है। देवी देवताओं और तुलसी आदि को स्पर्श नहीं करना चाहिए और सूतक के दौरान गर्भवती स्त्री का घर से बाहर निकलना और ग्रहण देखना वर्जित माना जाता है। ये शिशु की सेहत के लिए अच्छा नहीं माना जाता है क्योंकि इससे उसके अंगों को नुकसान पहुंच सकता है। इसके अलावा नाखून काटना, बाल कटवाना, निद्रा, मैथुन आदि जैसी गतिविधियों से भी ग्रहण व सूतक काल के समय परहेज करना चाहिए। माना जाता है कि इस काल में स्त्री प्रसंग से भी बचना चाहिए, अन्यथा आंखों से संबंधित बीमारियों के लिए खतरा बना रहता है। ग्रहण समाप्त होने के पश्चात पूरे घर को गंगा जल से शुद्ध करना चाहिए और सूतक काल प्रारंभ होने से पूर्व दूध, जल, दही, अचार आदि खान पान की सभी चीज़ों में कुशा या तुलसी के पत्ते डाल देना चाहिए। माना जाता है कि ग्रहण के दौरान खान पान की सभी चीज़ें बेकार हो जाती हैं और वे खाने लायक नहीं रहती हैं। ऐसा करने से आप ग्रहण समाप्त होने के बाद इन्हें पुनः खा सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो और इस वीडियो में हमने आपको बताया चंद्र ग्रहण के बारे में जो कि 31 जनवरी 2018 को पड़ रहा है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी ज़रूर दबाएं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।